हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं हमारी worksheet नंबर 20 Science की। चैप्टर हमारा कौन सा है? लाइट है। आज हम पढ़ेंगे कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है और प्लेन मिरर को बनाने के लिए इमेज के क्या हमारे कुछ लॉज हैं। फर्स्ट लॉ कहता है law of reflection, incidence angle is always equal to reflex angle, reflection angle. Incidence angle क्या होता है? देखिए, जब कोई लाइट बाहर से ट्रैवल करते हुए कहीं पर गिरती है तो हम उसे क्या कहते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। और जब वापस रिफ्लेक्ट होके जाती है तो हम उसे क्या कहते हैं? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कहते हैं। और हमेशा आई जो होता है इक्वल होता है आर का, जितना एंगल आई का होगा उतना ही एंगल आर का भी होगा। सेकेंड लॉ हमारा कहता है कि the incident ray normal at the point incident and the reflected ray all lie in the same plane. देखिए, जब हम कोई मिरर है उसके ऊपर जब इंसिडेंट रे आती है और जब वो रिफ्लेक्ट होके वापस जाती है और जब हम उसके बीच में अगर हम नॉर्मल खींचेंगे यानी परपेंडिकुलर बनाएंगे तो तीनों क्या होगी, ये तीनों एक ही प्लेन में आएगी। एक हम इसे एक्टिविटी समझते हैं। हमने एक एक्टिविटी ली, हमने एक प्ले, एक मिरर लिया, उसमें हमने एक टॉर्च रखा, ठीक है। टॉर्च से हम क्या कर रहे हैं, लाइट को पास कर रहे हैं। लाइट पास होने के बाद क्या हो रही है, वो हमारी आईज से गुजरते हुए जा रही है और हम क्या देख रहे हैं, जो इमेज बन रही है वो कहाँ बन रही है, अंदर में बन रही है, अंदर में बन रही है। वो अंदर में इमेज एक्चुअली में नहीं बन रही है, वो वर्चुअल इमेज है, क्योंकि वहाँ पे तो कुछ बन ही नहीं रहा, वो तो सिर्फ हमें दिख रहा है। और जब हम वो देख रहे हैं तो हमें आइज जो है हमें वो एक साथ दिख रही है। इसी वजह से क्या है, वो क्यों दिख रही है, क्योंकि तीनों जो है पॉइंट्स जो होती है वो तीनों पॉइंट्स एक जगह पे मिलते हैं, इसीलिए वो हमें ऐसी इमेज शो कर रही है। देखिए, प्लेन मिरर के जो इमेज फॉर्म होती है उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है। प्लेन मिरर की जो भी इमेज होती है वो हमेशा इरेक्ट होती है, यानी कि सीधी होती है, और जैसा ऑब्जेक्ट का साइज होता है उतना ही उसका भी साइज होता है। मिरर जो इमेज होती है वो मिरर के बिहाइंड पर यानी पीछे में बनती है और जितनी दूरी पर बनती है, देखिए हम जितने दूरी पर मिरर के आगे होंगे, जैसे मान लीजिए मैं 1 मीटर की दूरी पर मिरर के पास हूँ, तो मेरी जो इमेज बनेगी वो भी 1 मीटर दूरी पे ही बनेगी। The image formed is a plane is a um, is cannot be obtained in the screen because it is a virtual image. ये एक वर्चुअल इमेज होती है और इसे क्योंकि हम स्क्रीन पे नहीं पा सकते। जो भी हम इमेज में, आ, जो हमारी मिरर है उसके अंदर जितनी भी भी हमारी इमेज बनेगी वो क्या होगी, लेफ्ट का राइट बनाती है और राइट का लेफ्ट बनाती है। जब हम भी हम क्या करते हैं, शीशे के सामने खड़े हो गए और हम अपना राइट हाथ उठाते हैं तो शीशे में क्या दिखता है, वो लेफ्ट हाथ उठाता है। ऐसा इस ऐसा इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम लेटरल इन्वर्जन कहते हैं। अब हम समझ गए होंगे जो एम्बुलेंस होता है वो उल्टा क्यों लिखा होता है। जब भी कोई गाड़ी एम्बुलेंस वाली जा रही होती है तो आगे में कोई शीशा दिखेगा तो उसे सीधा एम्बुलेंस दिखाई देगा, तो क्या करेगा, गाड़ी को साइड करेगा अपनी और एम्बुलेंस को आगे जाने देगा। अब हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं तो हम इसको क्वेश्चंस करते हैं।
आंसर करते हैं इसका। पहला हमारा क्वेश्चन है write the four characteristic of the image formed by the plane mirror. Plane mirror की मदद से कौन से हम कैरेक्टरिस्टिक्स है इमेज के बनने के। देखिए आपका आंसर है the image formed by the plane mirror is erect and same size as the object. The image is virtual. The image is formed behind mirror at the same distance as the object is placed in the front of mirror. और लास्ट है in the plane mirror the right of the object appear left of the image and the right appear left appear right. Second है Pinky is observing her image in a plane mirror. The distance between mirror and the image is 4 metre. Pinky जो है अपनी इमेज देख रही है शीशे में, उसकी और इमेज के बीच की दूरी कितनी है, 4 मीटर की है। और पिंकी अगर 1 मीटर शीशे की तरफ बढ़ती है तो उनके बीच की दूरी कितनी रह जाएगी, तो 2 मीटर रह जाएगी। क्यों? क्योंकि दोनों एक एक मीटर आगे बढ़ रहे हैं तो 2 मीटर रह जाएगी। Find out the words of alphabet in which the image formed in a plane mirror appear exactly like the letters. तो आपका आंसर क्या है, A H M X W I O V और यू। ये सारे वर्ड्स अगर आप मिरर में देखेंगे तो क्या देखेंगे, ये बिल्कुल सेम सेम दिखेंगे। Filling the blanks an image that can not be obtain on a screen is called the virtual image. Second है आपका the image formed by a plane mirror is the erect and the same size as of the mirror. और थर्ड है आपका in the plane mirror the right appear left and the left appear right. ठीक है, it is called the lateral inversion. तो ये आपका आंसर है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.